हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने til ki Gajak बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि कैसे बनाते हैं हम। इसके लिए मैंने एक कप सफ़ेद तिल लिए हैं और एक कप चीनी दोनों बराबर मात्रा में लिए हैं और एक बड़ी चम्मच देसी घी। सबसे पहले हम एक थाल या ट्रे पे घी लगा लेंगे, अच्छे से चारों तरफ़ फैला लेंगे और इसी तरह से हम बेलन पे भी लगा लेंगे जिस पे हमें गज्जक जमानी है, उस थाल पर अच्छे से घी लगा लेंगे। ये मैंने थाल और बेलन दोनों पे लगा लिया है। अब हम एक भारी तली की कढ़ाई लेंगे, उसमें सारे तिल डालेंगे और लो मीडियम फ्लेम से इसे हमें लगातार भूनना है। हाई फ्लेम से नहीं भूनेंगे वरना तिल खाने में कड़वे लगेंगे, इसलिए हम लो फ्लेम से भूनेंगे। ये बहुत जल्दी भुनकर तैयार हो जाते हैं। जब इनका कलर चेंज हो जाएगा तब तक इन्हें भूनेंगे। अब ये भुन गए हैं, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। अब हम बाकी का बचा हुआ घी कढ़ाई में डालेंगे और इसी के साथ हम चीनी डाल देंगे और चीनी को मेल्ट करेंगे लगातार चलाते हुए। जब तक ये बिल्कुल अच्छे से पिघल नहीं जाए तब तक हम इसे इसी तरह से पकाएँगे और बिल्कुल लो फ्लेम से बनाएँगे। आप चाहें तो चीनी को बारीक पीस के भी इसे डाल सकते हैं। ये मैंने साबुत चीनी डाली है तो इसे थोड़ा टाइम लगेगा पिघलने में। अब ये हल्की हल्की पिघलने लगी है, इसे हमें और पिघलाना है जब तक ये बिल्कुल चाशनी की तरह पतली ना हो जाए और लगातार चलाते हुए इसे हमें भूनना है। इसी तरह से लो फ्लेम पर हम इसे पकाते रहेंगे। अब ये काफ़ी मेल्ट हो गई है, थोड़ा और पकाएँगे। अभी बिल्कुल अच्छे से पिघल गई है चीनी। अब हम इसमें तिल डाल देंगे जो हमने भून के रखे थे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये तिल बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसकी गैस हम बंद कर देंगे और इसे दो तीन मिनट तक इसी तरह से लगातार चलाते रहेंगे बंद गैस पर ही। जब तक ये कढ़ाई में से छुटने न लगे तब तक हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। इसे दो तीन मिनट तक इसी तरह से चलाएँगे। जब ये थोड़ा टाइट से कढ़ाई से हटने लगेगा तब हम इसे थाल में पलट देंगे जिसमें हमने घी लगाया था। अब ये बहुत सॉफ्ट है।
अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है। एक मिनट और अलट पलट इसी तरह से करेंगे। अब इसका घोल थोड़ा टाइट हो गया है। इसे हम घी लगे थाल पर डाल देंगे जिस पे हमने घी लगाया था और उस पर चारों तरफ़ फैलाएँगे अच्छे से। अब ये मैंने सारा घोल इस पर डाल दिया है घी लगे थाल पर। इसे हम बेलन से अच्छे से फैला देंगे और गरम गरम पर ही इसे हम चक्कू से कट के निशान लगा देंगे जितने भी हमें छोटे बड़े पीस कट करने हैं। इसे हम एक सार कर देंगे और साथ के साथ ही हम इसमें कट के भी निशान लगा देंगे। अब ये मैंने बिल्कुल एक सार इसको बेल दिया है। अब मैं इसके कट के निशान लगा दूँगी। पहले ये मैंने लंबे लंबे कट के निशान लगाए हैं। अब इसे हम प्लस के निशान से कट करेंगे चौकोर पीसों में। आप जैसे भी चाहते हैं छोटे बड़े उसके हिसाब से कट के निशान लगा देंगे। और इसे हल्के गरम पर ही छुरी की सहायता से हटा देंगे। अब ये सारे पीस कट गए हैं, इन्हें हम हटा लेंगे। हमारी पंजीरी बहुत ही क्रिस्पी जमकर तैयार हुई है। Thank you.